Welcome to the Tar Education friends. Target allrounder के tar education में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है 11 दिसंबर 2021। देखेंगे अब तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा ये सभी एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो आपको औरों से आगे रखेगा। इस क्लास का PDF आप tar education की वेबसाइट से तथा इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक और ये सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया हुआ है, वहां से आप अपनी इच्छा अनुसार हिंदी या इंग्लिश में PDF डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। और वेबसाइट पर आप पुनः टेक्स्ट फॉर्म में सभी करंट अफेयर्स को डिटेल्स में पढ़ सकते हैं। और आने वाले दिन में क्विज और अन्य मटेरियल्स भी वहां आपको मिलेगा, तो वेबसाइट पर आप जरूर विजिट करें। इस यहाँ पे क्लास हिंदी इंग्लिश दोनों में है। आपको इसका PDF हिंदी या इंग्लिश जिसमें भी चाहिए वेबसाइट पर जरूर विजिट कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और आपसे आग्रह है कि क्लास अंत तक अटेंड करें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। और यदि क्लास परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके tar education का सहयोग करें। और चैनल पर आप नए हैं या अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें। और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो कुछ नहीं करना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का प्रश्न। पहला प्रश्न है, recently due to human rights abuses in which country many countries have decided not to participate in the Winter Olympic दो हज़ार two thousand twenty two to be held there. हाल ही में किस देश में हो रहे मानवाधिकार के हनन के कारण वहां पर आयोजित होने वाले विंटर ओलंपिक 2022 जो होगा उससे अनेकों देश शामिल नहीं होने का फैसला किया है। कहाँ पे हो रहा है ये? तो सही जवाब है चाइना में हो रहा है ये। चीन में लगातार हो रहे मानवाधिकार के हनन के कारण संयुक्त राज्य अमेरिका सबसे पहले इसको ये घोषणा किया कि वो वहाँ पे हो रहे Beijing Olympic 2022, Beijing winter Olympic 2022 में शामिल नहीं होगा। तो इसी की अगुवाई में अब United Kingdom, Canada, Australia, New Zealand ये सभी देश बीजिंग ओलंपिक में शामिल नहीं होने का फैसला किया है। और इसका आयोजन बीजिंग ओलंप-, विंटर ओलंपिक 2022 का आयोजन फरवरी 2022 में वही चीन में, चीन की राजधानी बीजिंग में होना है। चीन में होना है तो उसके बारे में देख लेते हैं कुछ। चीन की राजधानी वही है, बीजिंग है। मुद्रा वहाँ पे युआन या रेनमिनबी चलता है। युआन या रेनमिनबी का मतलब यहाँ ये है, एक्चुअली में वहाँ पे मुद्रा युआन ही है। जैसे हम लोग के यहाँ, हम लोग का इंडियन, अ, करेंसी क्या है, हमारी मुद्रा क्या है, तो रुपया है।
तो और साथ में हम लोग कभी-कभी यूज करते हैं पैसा बोलते हैं, पैसा, तो इसी, इसी तरह का समझिए कि ये रेनमिनबी है, तो वहाँ पे यूज होता है। लेकिन बात करें तो ये युआन ही वहाँ की मुद्रा है। ऑप्शंस में कभी अगर आपको ऐसा रेनमिनबी तो नहीं दिखना चाहिए, लेकिन अगर हो तो इसे आप, अ, वाकिफ रहें, इसलिए दिया गया है। प्रेसिडेंट शी जिनपिंग है। और ओलंपिक की बात हो रही है तो वो भी देख लीजिए। अंतर्राष्ट्रीय, उम, जो ओलंपिक, अ, का खेल आयोजन होता है वो कौन कराता है, तो ये आईओसी कराता है, अर्थात इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। इसकी स्थापना ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून 1894 में, और हेडक्वार्टर इसका लॉजेन जो कि स्विट्जरलैंड में है, और इसके प्रेसिडेंट वर्तमान में थॉमस बाक है। चलिए अब ये हुई एक्स्ट्रा फैक्ट्स की बातें। अब देख लेते हैं ऑप्शंस। इटली, ये चूंकि ये प्रश्न बेन्यूज, अ, पर आधारित है तो ऑप्शंस भी मैं उसी तरह का रखता हूँ, आपको मालूम है। चलिए तो इटली क्यों न्यूज में रहा है, देखिए हाल ही में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ था, वो कहाँ हुआ था, तो वही इटली के रोम में हुआ था। और इसका प्रतिनिधित्व हमारे भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी भारतीय प्रतिनिधित्व इसमें किए थे। तो जी ट्वेंटी इटली के रोम में, ठीक है। चलिए और इसमें और कुछ जी ट्वेंटी है क्या, आप लोग एक लाइन में अगर बात करें, देखिए इसको टेक्स्ट फॉर्म में मैंने दिया है, यहाँ पे आप पॉज करके पढ़िएगा, मैं दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने जी ट्वेंटी क्या है अपनी भाषा में मैंने लिख कर यहाँ दिया है, आप इसको वीडियो को पॉज करके पढ़िएगा। एक लाइन में ये समझिए कि ये विश्व के 20 सबसे शक्तिशाली राष्ट्रों का संगठन है और जो लगभग, हम्म, इसमें, इसमें 20 अंतर्राष्ट्रीय 20 शक्तिशाली राष्ट्र के साथ साथ, हम्म, एक सदस्य ये भी आता है, हम्म, यूरोपियन यूनियन। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि विश्व के सकल घरेलू उत्पाद का 80% यही जी ट्वेंटी के सदस्य के पास, समझिए तो कितना शक्तिशाली राष्ट्र ये संगठन है जी ट्वेंटी, आप समझ सकते हैं। बाकी आप उसमें पढ़िएगा दोस्तों, आज थोड़ा समय का दिक्कत है। चलिए ब्रुनेई ये न्यूज क्यों में रहा है, क्यों रहा है, तो अड़तीसवें, अड़तीसवें आसियान शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन, अ, इसी किसके अध्यक्षता में हुआ है, तो ये ब्रुनेई के ही अध्यक्षता में हुआ है और वर्चुअली तरीके से इसमें भी मोदी जी, अ, पार्टिसिपेट किए थे। तो आस-, अड़तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ है, किसकी अध्यक्षता में, तो ब्रुनेई एक देश है उसकी अध्यक्षता में। चलिए दुबई क्यों न्यूज में रहा है, तो हाल ही में world, world expo, expo two thousand twenty, दो हज़ार बीस, वर्ल्ड एक्सपो 2020 ये कहाँ हुआ है, तो संयुक्त अरब अमीरात के वही दुबई में हुआ है। इससे संबंधित कुछ और फैक्ट्स है, ये हुआ कब था, तो एक्चुअली देखिए ये 2020 का है, लेकिन कोविड नाइन्टीन के, अ, महामारी के कारण ये इस वर्ष हुआ है, इक्कीस में करना पड़ा है। एक अक्टूबर स-, अ, ठीक है, इस वर्ष हुआ है। इसका थीम था, इसको मैं आपको लिखित में टेक्स्ट फॉर्म में दिखा देता हूँ। जी ट्वेंटी तो हो गई, ब्रुनेई हो गई, ये देखिए वर्ल्ड एक्सपो 2020 दुबई में हुआ है और इसमें का थीम था, विषय था इस बार के लिए 2020 का है, लेकिन 21 में संपन्न हुआ है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण लेट हुआ है। थीम है देखिए connecting minds creating the future, ये इसका थीम रहा है। और इसमें देखिए एक सौ बानवे देश भाग ले रहे हैं। ये सब कुछ पॉइंट्स हैं और आप इसको पढ़िएगा। चलिए, तो ये इतने सारे रहे इस पहले प्रश्न से आपको इतने सारे फैक्ट्स ऑप्शन से सब मिले। उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आए होंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के द्वारा कब तक मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन जो अपना गगनयान है ये भेजने का समय सीमा तय किया गया है? तो इसका सही जवाब है 2023 तक। 2023 तक ये मानवयुक्त, अभी तक अनमैन्ड मतलब मानव रहित यान भेजा जा चुका है कई बार, लेकिन मानव युक्त ये अंतरिक्ष यान अभी पहली बार भारत के द्वारा भेजा जाएगा, जिसको कब भेजा जाएगा, टाइमलाइन है 2023 में। और इससे संबंधित कुछ काफ़ी अच्छे फैक्ट्स हैं, देखिए मैं इसको दिखाता हूँ। इस मिशन को सफल बनाने के लिए फ्रांस देश के साथ, फ्रांस का एक स्पेस एजेंसी है सी एन ई एस, इसके साथ हमारा जो इसरो है वो समझौता किया है। और भारत का यह पहला मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन है। इस मिशन को सफल हो जाने के साथ ही भारत चौथा ऐसा देश, सफल देश बन जाएगा अमेरिका, रूस, चीन के बाद। ठीक है, तो ये भी एक पॉइंट, अच्छी पॉइंट है। और वर्ष 2022 के मध्य में, ये तो वैसे 23 में टारगेट रखा गया है, तो इसी दौरान परीक्षण के तौर पर 2022 के मध्य में एक मानव रहित यान पहले मानव रहित गगनयान भेजा जाएगा परीक्षण के तौर पर, कैसा हो रहा है, सफल हो रहा है। और फिर उसी 2022 नेक्स्ट ईयर में अंत तक एक और रोबोट भेजा जाएगा उसी गगनयान में बैठाकर। उस रोबोट का नाम क्या है, व्योम मित्र। ये बिल्कुल मानव की तरह ही काम करेगा, लेकिन है रोबोट। तो इसको ये एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, ये कौन सा रोबोट जाएगा, तो व्योम मित्र ये जाएगा। इसरो ये सब कर रहा है। इसरो के बारे में देखिए, फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना इसका 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ है। हेडक्वार्टर बेंगलुरु है। चेयरमैन अभी के सिवन है। अब चलिए बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। बाकी ऑप्शन भी वेरी इंपॉर्टेंट है, सब ध्यान से देखिएगा। देखिए यहाँ पे 2070 मैंने ऑप्शन में दिया है, ये किस योजना या किस चीज़ का टारगेट है, टाइमलाइन है। तो ये आ, हाल ही में जो आयोजित हुआ था कॉप 26, कॉप 26 का मतलब क्या होता है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, जिसका फुल फॉर्म होता है, वही कॉप 26 का आ, आयोजित किया गया था। ये क्या है, जलवायु परिवर्तन कार्यक्रम है ये कॉप 26। हर बार इसको ये बढ़ते जाता है, जैसे 26 हुआ है, नेक्स्ट ईयर जब होगा तो कॉप 27 हो जाएगा। तो इस बार छब्बीसवां था कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26। ये जलवायु परिवर्तन कार्यक्रम है। और ये इस बार इसमें जो है भारत द्वारा किस वर्ष तक वर्ष तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य रखा गया है, तो वही 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन, अर्थात इंग्लिश में बोले तो नेट जीरो इमिशन का टारगेट रखा गया है 2070 के लिए तक के लिए। ये इंपॉर्टेंट है। चलिए और देखते हैं 2026 ये किसका टाइमलाइन है, तो केंद्र सरकार के द्वारा एक जो अपना अमृत योजना है, अमृत, अमृत बहुत लोग को ये माइंड में भी क्लिक कर गया होगा, अमृत योजना क्या है, तो अमृत स्कीम जो है इसका टाइमलाइन केंद्र सरकार ने कब तक के लिए बढ़ा दिया है, तो ये 2026 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। क्या है ये, और पाँच वर्ष अर्थात जैसे 2021 चल रहा है तो पाँच वर्ष के लिए बढ़ाया गया है, अर्थात 2026 तक के लिए कर दिया गया है। अमृत योजना है क्या, तो यहाँ देखिए मैं टेक्स्ट फॉर्म में दिखा देता हूँ, आप इसको अच्छे से रोक कर पढ़ भी सकते हैं, इसे मैं बता ही रहा हूँ। अमृत योजना क्या है मैंने अपनी भाषा में यहाँ लिखा है। देखिए 2015 में कायाकल्प और शहरी परिवर्तन के लिए अटल मिशन, ये यहाँ से है, कायाकल्प और शहरी परिवर्तन अटल के लिए अटल मिशन अमृत शुरू किया गया, जिसका उद्देश्य पानी की आपूर्ति, सीवरेज, शहरी परिवहन, पार्क जैसी बुनियादी वर्ल्ड क्लास की सभी सुविधाएं, नागरिक सुविधाएं प्रदान करना है, ताकि सभी के लिए जीवन गुणवत्ता में सुधार हो सके और विशेष रूप से गरीबों और वंचितों के लिए ये इसमें ध्यान दिया गया है। तो इसी का टार, टारगेट जो है अब बढ़ा दिया गया है 2026 तक के लिए, क्योंकि इसके बीच में इस पर उस गति से काम नहीं हो सका जिस गति से होना चाहिए कोविड नाइन्टीन के कारण। चलिए 2030 किस चीज़ का टाइमलाइन है, तो केंद्र सरकार ने हाल ही में राष्ट्रीय रेबीज नियंत्रण कार्यक्रम अर्थात एन आर सी पी उसको कहेंगे, राष्ट्रीय रेबीज नियंत्रण कार्यक्रम, जो इसके अंतर्गत कुत्तों से होने वाली जो रेबीज का बीमारी होता है उसके उन्मूलन के लिए टाइमलाइन रखा गया है, टारगेट रखा गया है कि ऐसी बीमारी से भारत बिल्कुल निजात पालेगा। कब तक, तो सरकार का टारगेट है 2030 तक। अर्थात राष्ट्रीय रेबीज नियंत्रण कार्यक्रम के अंतर्गत कुत्तों से होने वाली रेबीज के उन्मूलन के लिए क्या समय सीमा है, 2030। तो ये रहे दूसरे प्रश्न से फैक्ट्स और ऑप्शंस। दोस्तों आज थोड़ा टाइम का बहुत ज़्यादा ये समस्या है, इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। दो ही प्रश्न में मैंने एमसीक्यू फिट किया है, फिट किया है और बाकी प्रश्न अभी बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, अभी आप बने रहें, वो मैं करा रहा हूँ, एक भी प्रश्न छोड़ा नहीं गया है जो भी आज संभव न्यूज में रहे हैं। तो इसको हम लोग एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ ही देखिए सभी मिलेगा और वन लाइन फॉर्म में फटाफट देख लेते हैं। चलिए तो अगला प्रश्न है, हाल ही में आरबीआई के द्वारा किस पेमेंट बैंक को अनुसूचित बैंक के रूप में कार्य करने की स्वीकृति दिया गया है? तो पेटीएम पेमेंट बैंक को ये सुविधा आरबीआई ने दे दिया है। आरबीआई एक्ट 1934 जो है इसके तहत द्वितीय अनुसूची में अनुसूचित बैंक के रूप में कार्य करने का अनुमति मिल गया है पेटीएम पेमेंट बैंक को। इसके साथ साथ ही पेटीएम पेमेंट बैंक के साथ साथ Fino payment bank, India post payment bank, यहाँ पे कोमा होगा, Fino payment bank, India post payment bank, इन सभी को भी आरबीआई एक्ट 1934 के दूसरी अनुसूची में शामिल कर लिया गया है। अब ये लोग पेमेंट ये बैंक की तरह काम करेंगे अनुसूचित बैंक के रूप में। चलिए पेटीएम की बात हुई है उसके बारे में देखिए।
पेटीएम, इसका स्थापना 2009 में, हेडक्वार्टर उत्तर प्रदेश के नोएडा में है। चेयरमैन इसके विजय शेखर शर्मा हैं और सीईओ वरुण श्रीधर हैं। पेटीएम की बात हुई है, पेटीएम पेमेंट, ये तो पेटीएम के बारे में हो गई क्योंकि पेटीएम का ही वो सहयोगी कंपनी है पेटीएम पेमेंट बैंक। और ये जो है स्वीकृति आरबीआई ने दिया है। तो आरबीआई के बारे में देखिए, RBI reserve bank of India, headquarter इसका मुंबई है। स्थापना 1 अप्रैल 1935 को। नेशनलाइजेशन, इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास में। गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं, 25वें क्रम के, और इनका कार्यकाल हाल ही में फिर से बढ़ाया भी गया है, तो ये आप फिर से याद रखेंगे। और आरबीआई में 4 उप गवर्नर होते हैं, डिप्यूटी गवर्नर 4 होते हैं। कौन कौन है वर्तमान में? महेश कुमार जैन, माइकल देवव्रत पात्रा, एम राजेश्वर राव, टी रवि शंकर, ये नए बने हैं बाद में। तो ये सभी रहे इस प्रश्न से। चौथा प्रश्न देखिए, हाल ही में किस दिन अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया गया? कहीं कहीं आपको केवल मानवाधिकार दिवस ही दिखेगा। तो ये कब मनाया गया है? तो कल ही 10 दिसंबर को ये मनाया गया है मानवाधिकार दिवस। इसका विषय रहा है, थीम रहा है इस साल 2021 में क्या है? तो equality, reducing inequalities, advancing human rights. अंतर्राष्ट्रीय स्तर की ये दिवस है तो इसका थीम भी इंग्लिश में ही होगा, तो आपको हो सकता है एग्जाम्स में इसी तरह का मिले, हिंदी में नहीं आना चाहिए, फिर भी ये रहा इसका थीम। मानव अधिकारों के सार्वभौम घोषणा जो U N H U D H R की 10 दिनांक 1948 को संयुक्त राष्ट्र महासभा के अंगीकरण और उद्घोषणा के सम्मान करने के लिए उसी दिन इसकी घोषणा हुई थी सभा में। तो उसी के सम्मान में प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को वैश्विक स्तर पर मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। और संयुक्त राष्ट्र की बात हुई है तो उसके बारे में देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र अर्थात यूनाइटेड नेशन, जिसे शॉर्ट में यूएन कहते हैं। स्थापना 24 ऑफ अक्टूबर 1945, हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क है। सेक्रेटरी जनरल अर्थात महासचिव एंटोनियो गुटेरस हैं। इनका भी कार्यकाल हाल ही में बढ़ाया गया है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में किस, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। हाल ही में किस साइट को देश के सैंतालीसवें रामसर साइट के रूप में मान्यता दिया गया है? तो ये हैदरपुर आर्द्रभूमि है, इंग्लिश में इसको हैदरपुर वेटलैंड इसको कहेंगे। तो इसको भारत, इसके साथ ही अब भारत में सैंतालीस रामसर साइट हो गए हैं। उत्तर प्रदेश में है ये, उत्तर प्रदेश में हैदरपुर आर्द्रभूमि अर्थात हैदरपुर वेटलैंड इसको इंग्लिश में कहेंगे। तो रामसर साइट के रूप में मान्यता मिला गया है। अब इसके साथ ही उत्तर प्रदेश में कुल 9 रामसर साइट हो गए हैं और इसके साथ ही अब भारत में टोटल सैंतालीस रामसर साइट हो गए हैं। ये एग्जाम्स में पूछा जाता है, राज्य स्तरीय प्रश्न में ये पूछा जा सकता है आपसे उत्तर प्रदेश के परीक्षाओं में। और पूरे विश्व में बात करें तो अब दो हज़ार चार सौ तिरसठ रामसर साइट हो गए। तो ये सभी डाटा तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको हो सकता है कहीं इंटरव्यू में या कहीं आ, आ, क्या बोलते हैं रिटन एग्जाम में अगर पड़ता है जरूरत तो ये सब डाटा को आप इंक्लूड उसमें कर सकते हैं। चलिए रामसर साइट होता क्या है तो ये आप लोग देखिए पढ़ के ही हम बताते हैं, ऐसे अपनी भाषा में इसको मैं लिखा हूँ। रामसर साइट एक आर्द्र भूमि स्थल है जिसे रामसर कन्वेंशन एक हुआ था, रामसर कन्वेंशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व के लिए नामित किया गया है, जिसे द कन्वेंशन ऑन वेटलैंड्स के रूप में भी जाना जाता है। एक्चुअली यूनेस्को के द्वारा जो है उन्नीस सौ इकहत्तर में स्थापित एक अंतर सरकारी पर्यावरण संधि जो उन्नीस सौ पचहत्तर में लागू हुई थी, यह आर्द्र भूमियों के संरक्षण, वेटलैंड जो होते हैं उसके संरक्षण और उनके संसाधनों के विवेकपूर्ण सतत उपयोग के संबंध में राष्ट्रीय कार्रवाई और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग प्रदान करता है। वेटलैंड जो होते हैं, आर्द्र भूमियाँ जो होते हैं उस पर। तो रामसर विशेष रूप से जल पक्षी आवास प्रदान करने वाले अंतर्राष्ट्रीय महत्व आर्द्र भूमियों की पहचान करता है। और उत्तर प्रदेश में ये देश का सैंतालीसवां रामसर साइट अभी मिला है, हैदरपुर। तो उत्तर प्रदेश के बारे में देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और गवर्नर राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश के द्वारा दिग्गज ई कॉमर्स कंपनी अमेजन पर 1.3 बिलियन आर्थिक दंड लगाया गया है? किस देश ने लगाया है? तो ये इटली के द्वारा लगाया गया है। एक्चुअली में बाजार प्रभुत्व के दुरुपयोग के लिए इटली सरकार के द्वारा दिग्गज ई कॉमर्स कंपनी अमेजन जो है इस पर 1.3 बिलियन डॉलर्स का आर्थिक दंड लगाया गया है। अमेजन पर लगा है तो इसके बारे में देखिए, इसका स्थापना 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में हेडक्वार्टर बोलीविया, वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स में है। सीईओ पहले जेफ बेजोस थे, अब कौन है? एंडी जस्सी। इटली सरकार ने लगाया है तो उसके बारे में भी देख लीजिए। इटली की राजधानी रोम है, मुद्रा वहाँ पे इटालियन लीरा चलता है और प्रधानमंत्री मारियो द्रागी वहाँ पे हैं। उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आए होंगे। चलिए अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने आत्मनिर्भर कृषक विकास योजना को मंजूरी दिया है? तो ये उत्तर प्रदेश सरकार ने। किसानों की आय दुगुनी करने, कृषि क्षेत्र में बढ़ावा देने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने इस आत्मनिर्भर कृषक विकास योजना को मंजूरी दिया है। उत्तर प्रदेश के बारे में अभी हम लोगों ने जस्ट ऊपर देखा है, फिर से आप पढ़ लीजिएगा। चलिए अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना को लॉन्च किया गया है? दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, किस राज्य? तो उत्तराखंड सरकार के द्वारा। उत्तराखंड सरकार का कहना है कि राज्य के तिरपन हजार से भी अधिक दूध व्यवसाय में लगे लोगों को विभिन्न सहायताएं देने के साथ साथ प्रोत्साहन के तौर पर सभी लाभ राशि सीधे उनके खाते में देने के उद्देश्य से इस योजना को लॉन्च किया गया है। उत्तराखंड की बात करें तो दो राजधानियां हैं वहाँ, देहरादून विंटर सीजन के लिए, गैरसैंण समर सीजन के लिए। और राज्य की स्थापना 9 नवंबर सन 2000 में। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी हैं, governor lieutenant general Gurmeet Singh हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नौवां प्रश्न है, हाल ही में संकेत महादेव सरकर के द्वारा, सरकार ही है सरकार नहीं है, के द्वारा कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 जो अभी जारी है उसमें स्वर्ण पदक हासिल किए हैं। तो प्रश्न ये है कि ये जो कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 हो रहा है ये कहाँ किया जा रहा है, वेन्यू क्या है इसका? तो ये देखिए यहाँ पे ये मिस हो गया, ताशकंद, ये इसका सही जवाब है, वहीं पे हो रहा है। तो पुरुष वर्ग में ये संकेत महादेव सरकर पचपन किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीते हैं और अभी खेल ऐसे जारी है और भी इसमें मेडल्स आएंगे। इसी दौरान महिला वर्ग में झिल्ली डाल बेहरा ये इसमें छिया उनचास किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक हासिल किए हैं। तो अब तक का इस खेल में न्यूज यही है, आगे अभी और मेडल्स आएंगे तो आपको फिर बताया जाएगा। फिर कंक्लूजन जब संपन्न होगा खेल तो इकट्ठा एक बार सभी चीज़ उसमें देखा जाएगा। सॉरी, कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 का आयोजन उज्बेकिस्तान की राजधानी है वही ताशकंद, यहाँ पे किया जा रहा है, वो भी 7 से 17 दिसंबर 2021 तक। उज्बेकिस्तान की बात कर लेते हैं, राजधानी वही ताशकंद है, मुद्रा वहाँ पे उज्बेकिस्तानी सोम चलता है। राष्ट्र प्रेसिडेंट कौन है? शौकत मिर्जियोयेव। ये उस प्रश्न से मिले आपको इतने सारे फैक्ट। चलिए अगला है, दसवां प्रश्न है, हाल ही में कब राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण सप्ताह मनाया गया है? तो ये 8 से 14 दिसंबर 2021 तक मनाया गया है। एक्चुअली में जो हम लोग का आज़ादी का 75 वर्ष पूरा हुआ है तो उस समय से लेकर सा, पूरे साल, पूरे सालों एक वर्ष तक ये आज़ादी के अमृत महोत्सव मनाया जा रहा था। इसी दौरान तरह तरह की इस तरह की योजनाएं और कोई पहल, कोई पोर्टल, कोई ऐप्स लॉन्च किया जा रहा है अक्सर। तो उसी के अंतर्गत the bureau of energy efficiency BEE के द्वारा 8 से 14 दिसंबर 2021 तक राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण सप्ताह मनाया जा रहा है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। न्यूज में है तो वो दे दिया गया क्योंकि एग्जामिनर का भी को भी पता है न्यूज में क्या आया है क्या गया है, तो आपसे पूछ सकता है। सॉरी, हाल ही में Disney Byju's early learn app, Disney Byju's का जो है ना बाईजूस लर्निंग ऐप है, जैसे ग्रेड अप था वो ग्रेड अप तो वो बाईजूस ही ले लिया, और अनअकैडमी है, ये सब है। इसी तरह बाईजूस का भी ये Disney Byju's early learn app है। तो इसके द्वारा किस ओलंपिक स्वर्ण विजेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो ये नीरज चोपड़ा को बनाया गया है। टोक्यो ओलंपिक जो 2000 इस बार इक्कीस में हुआ है उसमें भल्ला फेंक खेल प्रतिस्पर्धा, ये क्योंकि भल्ला फेंक खेल से संबंधित है नीरज चोपड़ा, ये आपसे पूछा जा सकता है, ये भी ध्यान रखेंगे। तो इनको अब ये Byju's Disney Byju's early learn app अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और ये क्या करेंगे तो दो साल के, के लिए ये इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो इसके तहत नीरज चोपड़ा जो है युवा शिक्षार्थियों को अधिक रचनात्मक और संवादात्मक तरीके से सीखने के लिए प्रेरित करेंगे। तो बस ये याद रखिएगा ब्रांड एम्बेसडर कौन बना है, ये किस खेल से संबंधित है।
ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में किस टीम ने सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो ये मणिपुर ने जीता है। केरल के को, कोझिकोड होगा, देखिए कोची कुंड हो गया है, गलत है, ये कोझिकोड होगा यहाँ पे, में आयोजित सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप में मणिपुर की टीम ने फाइनल मुकाबले में Railway की टीम को हराकर यह खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के द्वारा ब्लैक होल का गुप्त रहस्य जानने के लिए एक कौन सी एक्सरे मिशन लॉन्च किया गया है नासा के द्वारा? तो ई एक्सपे, I X P E X X पे, इसका फुल फॉर्म है इमेजिंग एक्सरे पोलरीमेट्री एक्सप्लोरर, ये इसका फुल फॉर्म है। तो ये कितना एटलीस्ट याद रखिएगा, फुल फॉर्म याद हो जाए तो अति उत्तम है। इस मिशन को नासा के द्वारा स्पेस एक्स के फाल्कन 9 रॉकेट से छोड़ा गया है, लॉन्च किया गया है। नासा की बात कर लेते हैं, ये अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, फुल फॉर्म है national aeronautics and space administration. स्थापना 1 अक्टूबर उन्नीस सौ अंठावन को और इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी यूएसए में है और इसके एडमिनिस्ट्रेटर बिल नेल्सन है। चलिए दोस्तों, आज क्वेश्चन तेरह प्रश्न हम लोग देखना देखा इंपॉर्टेंट। अब देखते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, हाल ही में भारत के चीफ ऑफ डिफेंस, पहले चीफ ऑफ डिफेंस का निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? ये पहले देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस थे ये। तो ये तो सबसे पहली बात कि ये दुखद घटना हम लोग को देखना पड़ा 8 दिसंबर को इसी माह में। तो खैर प्रश्न ये अब एग्जाम्स में बन सकते हैं। भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस अर्थात सीडीएस का निधन हुआ है, क्या नाम है उनका? तो इसको परसों और कल दोनों दिन मैंने चर्चा क्लास में किया है, उम्मीद करता हूँ और न्यूज से भी आपको याद होगा। इसमें इजी एक प्रश्न है ये, इसका जवाब आप कमेंट में अवश्य करें। चलिए तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आपको उपयोगी लगी होंगी। जल्द ही हम लोग जो भी टारगेट रखे हैं क्लास शुरू करने का, Daily Current Affairs तो आप ले ही रहे हैं, मिल रहा है daily current affairs topics wise class जल्द से जल्द, subjective class, exam based, direct exam based paper जैसे Railway, SSC और बैंकिंग के क्विज वगैरह ये सब, और अन्य क्विज एटलीस्ट अभी करंट अफेयर्स का क्विज, ये सब आपको उपलब्ध कराए जाएंगे यूट्यूब और tar education के वेबसाइट पर। तो आप बने रहें tar education के साथ और तब तक अन्य दोस्तों में चर्चा करें, सब लोगों को तक ये पहुंचाएं ताकि अन्य लोग भी जुड़ें, हम लोग का परिवार बढ़े तो पढ़ाने में और इंटरेस्ट भी आएगा। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आपको परीक्षा उपयोगी लगी होंगी। यदि हाँ तो वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके tar education का सहयोग करें। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और बेल आइकन दबा दें साथ में, जिससे कि आगे आने वाले सभी क्लास के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और पहले से सब्सक्राइब करनी है तो आपको कुछ नहीं करना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए मिलते हैं अगले किसी महत्वपूर्ण क्लास में, तब तक के लिए good bye, all the best.